क्या दोस्तों आपको पता है दुनिया की number one smartphone vendor company कौन बनी? प्रतिवर्ष National Handloom Day कब मनाया जाता है? दुनिया का सबसे दुर्लभ बौना गिरगिट कहां मिला? ऐसे ही तेरह बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का बोले तो 7 अगस्त 2021 का Current Affairs का वीडियो तैयार किया है। क्वालिटी की दृष्टि से बेस्ट है यह वीडियो, आप लास्ट तक देखें। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। चलिए बिना वक्त गंवाए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया गया? प्रतिवर्ष National Handloom Day मनाया जाता है 7 अगस्त को, यानी कि आज ही है 7 अगस्त। कौन सा दिवस मनाया जा रहा है? National Handloom Day प्रतिवर्ष मनाया जाता है 7 अगस्त को। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाने का वर्चुअल तरीके से आयोजन किसने किया है? हमारे कपड़ा मंत्रालय ने राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाने का एक वर्चुअल तरीके से आयोजन भी किया है। और हमारे वर्तमान कपड़ा मंत्री कौन है? पीयूष गोयल है हमारे वर्तमान कपड़ा मंत्री। यहाँ पर देख सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल, यानी कि हमारे मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के मिनिस्टर कौन है? पीयूष गोयल साहब। और हथकरघा दिवस मनाने के लिए 7 अगस्त का ही दिन क्यों चुना गया है, वो भी तो दिमाग में एक क्वेश्चन उठना चाहिए कि 7 अगस्त को ही National Handloom Day क्यों मनाया जाता है। इसके पीछे का रीजन ये रहा सामने। इसी दिन 1905 में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था और आंदोलन का उद्देश्य घरेलू उत्पादों और उत्पादन इकाइयों को पुनर्जीवित करना था, इसीलिए तय किया गया है 7 अगस्त को। और पहला राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया गया था? वर्ष 2015 में पहली बार National Handloom Day मनाया गया। कहां पर यह मनाया गया? तो प्रधानमंत्री 7 अगस्त 2015 को चेन्नई में आयोजित प्रमुख समारोह में मुख्य अतिथि थे। इमेज आप देख सकते हैं। और यहां पर यह पहली बार राष्ट्रीय हथकरघा दिवस की घोषणा की गई। और पिछले साल हमारे कपड़ा मंत्री स्मृति ईरानी जी ने सोशल मीडिया पर किस अभियान की शुरुआत की थी? हमारी पिछले साल हमारे कपड़ा मंत्री कौन थे? स्मृति ईरानी। और उन्होंने एक सोशल मीडिया पर अभियान चलाया जिसका नाम था आई वियर हैंडलूम, यानी कि मैं भी हैंडलूम की साड़ी पहनती हूँ, मैं हथकरघा के वस्त्र पहनती हूँ या पहनता हूँ। इसी तरह का एक अभियान पिछले साल चलाया गया था। और दोस्तों इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखता हूं। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलेगा। दूसरा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, सुर्खियों में रही स्विन हॉज सॉफ्ट शेल किसकी प्रजाति है? पहले तो यह प्रजाति का नाम थोड़ा डिफिकल्ट है, एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। स्विन हॉज सॉफ्ट शेल किसकी प्रजाति है? यह एक कछुए की प्रजाति है, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है कछुए की प्रजाति। इमेज आप देख सकते हैं, लेकिन करंट अफेयर में क्यों आई? तो देखो, हाल के वर्षों में दुनिया के सबसे लुप्त प्राय कछुए स्विन हॉज सॉफ्ट शेल टर्टल को विलुप्त होने से बचाने के लिए संरक्षणवादियों द्वारा बहुत प्रयास किए गए हैं। क्या? संरक्षणवादियों द्वारा यह टर्टल को बचाने के लिए बहुत से प्रयास किए गए हैं। इमेज आप देख सकते हैं, थोड़ा पीला और थोड़ा कुछ इस तरह के रंग का है। तो इस जानवर को हॉर्न किम टर्टल, क्या एक और भी नाम है, हॉर्न किम टर्टल या Yangtze giant soft shell turtle के रूप में भी जाना जाता है। तो यहां हमें याद रख लेना है कि यह स्विन हॉज सॉफ्ट शेल टर्टल, इनके दो नाम है, एक है हॉर्न किम टर्टल और दूसरा है Yangtze giant soft shell turtle. और यह टर्टल का साइंटिफिक नेम क्या है? साइंटिफिक नेम है रैफेटस स्विन हॉय। क्या नाम है? रैफेटस स्विन हॉय। और वियतनाम में इन जानवरों का बहुत अधिक सांस्कृतिक महत्व है, क्योंकि वियतनाम की कैपिटल हनोई, हनोई में लोग इस प्राणी को एक जीवित देवता के रूप में मानते हैं। क्या? यह टर्टल को वियत की कैपिटल हनोई में एक जीवित देवता के रूप में लोग मानते हैं। और ये कछुए हल्के भूरे या पीले धब्बों के साथ भूरे रंग के भी हो सकते हैं। यानी कि रंग किस तरह का होता है? भूरे या पीले धब्बों के साथ भूरे रंग के होते हैं। यह टर्टल इमेज आप देख सकते हैं, यहाँ पर भूरे, यहाँ पर है येलो कलर। और इन कछुओं का प्राकृतिक आवास आर्द्र भूमि और बड़ी झीलें है। और चीन और वियतनाम के मूल निवासी है यह टर्टल। और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इस टर्टल को गंभीर रूप से संकटग्रस्त सूची में रखा गया है। तीसरा क्वेश्चन, हाल ही में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने कितने फीट की ऊंचाई पर दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क पर ब्लैक टॉपिंग और निर्माण कार्य को पूरा किया है? हाल ही में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने तकरीबन 19,300 फीट की ऊंचाई पर यह मोटर योग्य सड़क बनाकर एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 19,300 फीट की ऊंचाई पर। यानी कि हम माउंट एवरेस्ट सर करने जाते हैं तो इसका जो बेस कैंप है उनसे भी ज्यादा ऊंचाई पर यह रोड का निर्माण किया गया है। रोड का निर्माण किसने किया है? बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने। और यहाँ पर पढ़िए क्या लिखा है, Border Road Organisation welcomes you to Highest motorable pass in the world, जिसका नाम है उमलिंग ला और जिसकी ऊंचाई है 19,300 फीट। क्या बात है। सबसे पहले तो हमारे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन को इस उपलब्धि के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन। हाल ही में सीमा सड़क संगठन यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने 19,300 फीट की ऊंचाई पर स्थित पूर्वी लद्दाख के उमलिंगला दर्रा क्षेत्र में दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क पर ब्लैक टॉपिंग और निर्माण कार्य को पूरा किया है। और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने बोलीविया में ज्वालामुखी उटुरुंग के 18,953 फीट की ऊंचाई पर एक सड़क निर्माण के अपने पिछले रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने। और प्रोजेक्ट हिमांक, क्या प्रोजेक्ट हिमांक के तहत बनी रणनीतिक सड़क उमलिंगला टॉप से होकर गुजरती है और चीसुमले व डैम चौक गांवों को जोड़ती है। और इस सड़क का निर्माण माउंट एवरेस्ट बेस कैंप से अधिक ऊंचाई पर किया गया है, क्योंकि नेपाल में साउथ बेस कैंप जिसकी ऊंचाई है सत्रह हजार पांच सौ अट्ठानवे फीट की ऊंचाई पर है। कौन सा? यह साउथ बेस कैंप। जबकि तिब्बत में नॉर्थ बेस कैंप की ऊंचाई 16,900 फीट है, यानी कि जो माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप है उनसे भी ज्यादा हाइट पर यह हाल ही में एक रोड का निर्माण किया गया है जो मोटरेबल है, यानी कि मोटर हम ले जा सकते हैं। और प्रोजेक्ट हिमांक जम्मू और कश्मीर के लद्दाख क्षेत्र में कार्यान्वित की जा रही बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की ही एक परियोजना है। क्या? प्रोजेक्ट हिमांक यह बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की ही एक परियोजना है। और यह प्रोजेक्ट वर्ष 1985 में, कब? 1985 में शुरू हुआ था। चौथा क्वेश्चन, निम्न में से किस राज्य को चार स्कॉच पुरस्कार मिले? क्या एक ही राज्य को हाल ही में चार स्कॉच अवार्ड मिले हैं? किस राज्य को? अरे मेरे शेर, यह पंजाब, पश्चिम बंगाल राज्य को मिले हैं। किसको? पश्चिम बंगाल राज्य को। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की वर्तमान चीफ मिनिस्टर कौन है? ममता बनर्जी। और यहाँ पर लिखा है स्कॉच अवार्ड हाल ही में मिले हैं, लेकिन चार विभिन्न कैटेगरी में चार स्कॉच अवार्ड मिले हैं पश्चिम बंगाल को। पश्चिम बंगाल सरकार को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पहल के तहत अपनी योजनाओं के लिए चार स्कॉच पुरस्कार मिले। तो यह चारों कैटेगरी की बात करें, किन किन परियोजनाओं को, किन किन विभिन्न पहलों को यह पुरस्कार मिले हैं? तो राज्य योजना शिल्पास्थि, क्या एक शिल्पास्थि जो ऑनलाइन सिंगल विंडो पोर्टल है, उन्हें प्लेटिनम पुरस्कार जीता है। किसने? शिल्पास्थि ने। जबकि शहरी क्षेत्रों के लिए ऑनलाइन प्रणाली के माध्यम से ऑटो नवीनीकरण के नामांकन प्रमाण पत्र को स्वर्ण पुरस्कार मिला है। और भी दो पुरस्कार की बात करें तो ग्रामीण क्षेत्रों में व्यापार लाइसेंस ऑनलाइन जारी करना उनको भी अवार्ड मिला है। और ई नत्थीकरण, क्या ई नत्थीकरण जो पंजीकरण, तैयारी और डीड जमा करने की ऑनलाइन प्रणाली है, तो इन दोनों को भी रजत पुरस्कार मिले हैं। और बात करते हैं पश्चिम बंगाल की। पश्चिम बंगाल के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? ममता बनर्जी, इमेज में आप देख सकते हैं। और पश्चिम बंगाल के वर्तमान राज्यपाल कौन है? जगदीप धनखड़, वो भी इमेज में आप देख सकते हैं। पांचवा क्वेश्चन, सुर्खियों में रही Aditi Ashok का संबंध किस खेल से है? इमेज में आप देख सकते हैं हमारे भारत देश की Aditi Ashok जो टोक्यो ओलंपिक में हिस्सा लेने गई है, लेकिन वो किस इवेंट में भारत देश का प्रतिनिधित्व कर रही है? Aditi Ashok एक जानी मानी गोल्फर है, यानी कि Aditi Ashok का संबंध है गोल्फ से, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है गोल्फ। इमेज आप देख सकते हैं। लेकिन Aditi Ashok current affair में क्यों आई? तो देखो, भारतीय गोल्फर Aditi Ashok ओलंपिक में इतिहास रचने की ओर बढ़ रही है। क्या ओलंपिक में इतिहास बढ़ने की ओर आगे बढ़ रही है? और भारतीय गोल्फर ने लगातार तीसरे दिन बेहतरीन प्रदर्शन जारी रखा है और Aditi Ashok ने 6 अगस्त को 3 अंडर 68 का कार्ड खेला और दूसरे स्थान पर बरकरार है। क्या वो अपने इस इवेंट में दूसरे स्थान पर बरकरार रहे? और आगे बताओ तो आखिरी और चौथे राउंड का मुकाबला 7 अगस्त यानी कि आज ही के दिन होने वाला है, लेकिन मौसम खराब दिख रहा है और मौसम खराब होने की वजह से अगर मुकाबला नहीं होता है तो तीसरे राउंड तक के ही स्कोर गिने जाएंगे और ऐसे में Aditi Ashok सिल्वर मेडल जीत सकती है, यानी कि हमारे भारत देश की यह गोल्फर एक इतिहास रच सकती है। तो यदि आज ये 7 अगस्त और आज का क्या न्यूज आता है उनके बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। छठा क्वेश्चन, हाल ही में इंटरनेशनल सोलर अलायंस फ्रेमवर्क का समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला पांचवा देश कौन बना? इंटरनेशनल सोलर अलायंस पर हस्ताक्षर करने वाला पांचवा देश बन गया है जर्मनी। कौन? जर्मनी। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है जर्मनी। संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य राज्यों के लिए अपनी सदस्यता खेलते हुए जर्मनी 8 जनवरी 2021 को लागू होने वाले संशोधनों के बाद अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन फ्रेमवर्क का समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला पांचवा देश बन गया है। और भारत में जर्मनी के वर्तमान राजदूत कौन है? नाम है वाल्टर जे लिंडनेर। कौन है? जर्मनी के राजदूत भारत में है वाल्टर जे लिंडनेर। इमेज आप देख सकते हैं। तो वाल्टर जे लिंडनेर ने अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन फ्रेमवर्क का समझौते की हस्ताक्षरित प्रतियां विदेश मंत्रालय समझौते के डिपोजिटरी के पास जमा कर दी है।
और यहां हमने जिक्र किया जर्मनी का, तो यहां मैप में देखें कि यह है जर्मनी। जर्मनी की कैपिटल का नाम है बर्लिन और जर्मनी की करेंसी क्या है? यूरो। और जर्मनी के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो इमेज आप देख सकते हैं जर्मनी के वर्तमान राष्ट्रपति है फ्रैंक वाल्टर स्टीनमेयर। कौन? फ्रैंक वाल्टर स्टीनमेयर, वो जर्मनी के वर्तमान राष्ट्रपति। सातवां क्वेश्चन, भारत मौसम विज्ञान विभाग ने कितने स्थानों पर एग्रो ऑटोमेटिक वेदर स्टेशन की स्थापना की है? हमारे भारत देश के भारत मौसम विज्ञान विभाग ने हमारे पूरे भारत देश में तकरीबन 200, कितने? 200 एग्रो ऑटोमेटिक वेदर स्टेशन की स्थापना की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 200। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने आम लोगों, विशेषकर किसानों को सटीक मौसम पूर्वानुमान प्रदान करने के लिए 200 स्थानों पर एग्रो ऑटोमेटिक वेदर स्टेशन की स्थापना की है। उद्देश्य क्या है? किसानों को सटीक मौसम पूर्वानुमान प्रदान करना। और एग्रो ऑटोमेटिक वेदर स्टेशन यहाँ इमेज आप देख सकते हैं कितने स्थापित किए गए हैं भारत देश में? 200। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नेटवर्क के तहत कृषि विज्ञान केंद्रों में स्थित जिला एग्रोमेट यूनिट्स में 200 agro automatic weather station install किए गए हैं और इन केंद्रों की स्थापना ग्रामीण कृषि मौसम सेवा योजना के तहत ब्लॉक स्तरीय एग्रोमेट एडवाइजरी सर्विसेज के सहायता हेतु की गई है। और यह एडवाइजरी किसानों को दिन प्रतिदिन के कृषि कार्यों पर निर्णय लेने में मदद करती है, जो कि कम वर्षा की स्थिति व चरम मौसम की घटनाओं के दौरान मौद्रिक नुकसान को कम करने और फसल की उपज को अधिकतम करने में महत्वपूर्ण हो सकती है। यह जो सिस्टम स्थापित की गई है हमारे पूरे भारत देश में 200 स्थानों पर। ओके, आठवां क्वेश्चन, दुनिया का सबसे दुर्लभ बौना गिरगिट कहाँ मिला? इमेज आप देख सकते हैं, दुनिया का सबसे दुर्लभ बौना गिरगिट कहाँ मिला है? यह हाल ही में मिला है अफ्रीका में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है अफ्रीका। यहां पर पढ़िए, दुनिया का सबसे बौना गिरगिट कहाँ मिला है? अफ्रीका में मिला है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है अफ्रीका। वैज्ञानिकों को अफ्रीका के वर्षावन में वो गिरगिट मिले हैं जिन्हें लंबे समय से विलुप्त माना जा रहा था। क्या? अफ्रीका के वर्षावनों में यह गिरगिट मिले हैं जिन्हें लंबे समय से विलुप्त माना गया था। और वैज्ञानिकों ने इसकी खोज 1990 के दशक में की थी। कब की थी? 1990 के दशक में यह बौने गिरगिट की खोज की थी वैज्ञानिकों ने। लेकिन उस समय उन्हें इस बात का डर था कि जंगलों की कटाई के कारण गिरगिटों के ये प्रजाति विलुप्त हो गई है, तब से नहीं देखा गया था। और जिन गिरगिटों का पता चला है उन्हें बौने गिरगिट कहा जाता है। क्या? बौने गिरगिट कहा जाता है। तो यह केवल 2.2 इंच तक की ही बढ़ते हैं। कितने? 2.2 इंच तक ही बढ़ते हैं और शायद इसीलिए उन्हें बौने गिरगिट कहा जाता है।
नवा क्वेश्चन, हाल ही में हिरोशिमा दिवस कब मनाया गया? प्रतिवर्ष हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है 6 अगस्त को, यानी कि कल ही 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है हिरोशिमा। और इमेज को पढ़िए, क्या लिखा है? 6 अगस्त को मनाया जाता है Hiroshima Day. तो इनके पीछे का कारण क्या है, घटना क्या है, वो समझिए। दुनिया में पहली और आखिरी बार परमाणु बमों का इस्तेमाल दूसरे विश्व युद्ध में हुआ था, जब अमेरिका ने जापान के दो शहरों हिरोशिमा और नागासाकी पर हमला किया था। अमेरिका ने पहला परमाणु बम 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा और दूसरा 9 अगस्त 1945 को नागासाकी में गिराया था। और इसीलिए 6 अगस्त को मनाया जाता है हिरोशिमा दिवस और 9 अगस्त को मनाया जाता है नागासाकी दिवस। और जुलाई 1945 में अमेरिकी राष्ट्रपति हैरी ट्रूमैन, ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल और सोवियत संघ के नेता जोसेफ स्टालिन जर्मनी के शहर पॉट्सडम में मिले और यहां तय हुआ कि अगर जापान बिना किसी शर्त के समर्पण नहीं करता है तो उसके खिलाफ सख्त कदम उठाए जाएंगे और परिणाम स्वरूप यह परमाणु बम, अणु बम गिराए गए थे। दसवां क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की संरचना, कर्तव्यों और शक्तियों से संबंधित है? हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जिसका आर्टिकल 338 बी राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की संरचना, कर्तव्यों और शक्तियों से संबंधित है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है अनुच्छेद 338 बी। लेकिन Current Affairs में यह बात क्यों आई, तो देखो, केंद्र सरकार ने 4 अगस्त 2021 को एक संविधान संशोधन विधेयक को मंजूरी दी, जो राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को अपनी ओबीसी सूची बनाने के लिए सशक्त बनाने का प्रयास करता है। और 102वां संविधान संशोधन अधिनियम उनकी बात करें, क्योंकि इनका संबंध है एनसीबीसी यानी कि national commission for backward classes से संबंधित एक दोस्तों संविधान संशोधन भी किया गया था। तो 2018 के 102वें संविधान संशोधन अधिनियम में एक नया अनुच्छेद 338 बी सम्मिलित किया गया और यह अनुच्छेद राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की संरचना, कर्तव्यों और शक्तियों से संबंधित है। और राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की बात करें, इंग्लिश में बोले तो national commission for backward classes, short में कहे तो एनसीबीसी। तो एनसीबीसी को 123वें संविधान संशोधन विधेयक और संविधान में 102वें संशोधन के तहत संवैधानिक निकाय का दर्जा दिया गया है। तो हमें यह भी याद रख लेना है कि यह एनसीबीसी एक संवैधानिक निकाय है और यह कॉन्स्टिट्यूशन में कहां पर जिक्र किया गया है वो भी हमें याद रख लेना है, अनुच्छेद 338 बी।
और एनसीबीसी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के अधीन काम करता है। और एनसीबीसी की स्थापना कब हुई? 14 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधानों के अनुसार एनसीबी की स्थापना की गई। और किस मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के अधीन काम करता है एनसीबीसी। ग्यारहवां क्वेश्चन, टोक्यो ओलंपिक में पुरुष हॉकी में स्वर्ण पदक किसने जीता? हमारे भारत देश ने यह टोक्यो ओलंपिक में पुरुष हॉकी में ब्रॉन्ज मेडल जीता है, लेकिन गोल्ड मेडल किसने जीता है? गोल्ड मेडल जीता है बेल्जियम ने। किसको हराकर? ऑस्ट्रेलिया को हराकर गोल्ड मेडल जीता। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है बेल्जियम। बेल्जियम ने टोक्यो ओलंपिक में पुरुष हॉकी में स्वर्ण पदक जीता है और वो भी दोस्तों किस तरह जीता है, बहुत ही रोमांचक मुकाबला रहा है, वो भी मैं आपको बता दूं। तो बेल्जियम ने टोक्यो ओलंपिक में पुरुष हॉकी के खिताबी मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया को पेनल्टी शूटआउट में तीन दो के अंतर से मात देकर हॉकी का गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया। यानी कि पेनल्टी शूटआउट के बाद यह डिसीजन हुआ, यह तय हुआ कि गोल्ड मेडल किसके खाते में जाएगा। अरे मेरे भाई साहब, बेल्जियम के खाते में गया है। और 60 मिनट के खेल में दोनों टीमें एक एक गोल करके बराबरी पर रही, लेकिन अंत में हार जीत का फैसला शूट आउट में हुआ और शूट आउट में बेल्जियम ने हरा दिया है ऑस्ट्रेलिया को। यानी कि गोल्ड मेडल जीता बेल्जियम ने, सिल्वर मेडल जीता ऑस्ट्रेलिया ने और ब्रॉन्ज मेडल जीता है हमारे भारत देश ने। बारहवां क्वेश्चन, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई के अनुसार 31 मार्च 2021 तक हमारे भारत देश में कितने इंटरनेट ग्राहक हैं? दोस्तों हाल ही में ट्राई के द्वारा एक आंकड़ा सामने आया है कि 31 मार्च 2021 तक हमारे भारत देश में इंटरनेट के उपयोगकर्ता कितने हैं? हमारे भारत देश में बयासी पॉइंट तिरपन करोड़ इंटरनेट ग्राहक है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है बयासी पॉइंट तिरपन करोड़। और ग्रामीण भारत में 302 मिलियन से अधिक लोग इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। ग्रामीण भारत में कितने? 302 मिलियन से अधिक लोग इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं, जबकि शहरी भारत में यह संख्या 502 मिलियन से अधिक है। और इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी राज्य मंत्री कौन है? राजीव चंद्रशेखर, इमेज में आप देख सकते हैं। और ग्रामीण भारत में इंटरनेट की पहुंच बढ़ाने के लिए सरकार ने देश के सभी ग्राम पंचायतों और गांवों में भारत नेट परियोजना, क्या भारत नेट परियोजना को लागू किया और 1 जुलाई तक कुल एक लाख सत्तावन हजार तीन सौ तिरासी ग्राम पंचायतों को हाई स्पीड इंटरनेट या ब्रॉडबैंड इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ जोड़ा गया है।
तेरहवा और लास्ट क्वेश्चन, दुनिया में number one smartphone vendor company कौन बनी? दुनिया की number one smartphone vendor company बन गई है चीन देश की Xiaomi. यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है Xiaomi। Xiaomi ने किसको पीछे छोड़ा है? सैमसंग को पीछे छोड़ दिया है। तो देखो, स्मार्टफोन कंपनी Xiaomi जून 2021 में दो बड़ी दिग्गज कंपनियां, एक एप्पल और दूसरी सैमसंग को पछाड़ती हुई पूरी दुनिया में number one smartphone vendor company बन गई है। और ये जानकारी हालिया काउंटर पॉइंट रिपोर्ट से मिली है। कहां से? ये जानकारी हालिया काउंटर पॉइंट रिपोर्ट से मिली है। और पहले Xiaomi ने यूरोप में सैमसंग को पछाड़ दिया और अब कंपनी ने जून में ही ग्लोबली भी दक्षिण कोरियाई इलेक्ट्रॉनिक्स दिग्गज को पीछे छोड़ दिया है। और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य के राज्यपाल को क्षमादान की शक्तियां प्राप्त है? हमारे संविधान के अनुच्छेद 161 के तहत राज्य के राज्यपाल को क्षमादान की शक्तियां प्राप्त है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है अनुच्छेद 161। लगभग सभी दोस्तों ने बिल्कुल सही जिक्र किया है। इनमें से कुछ फ्रेंड के नाम लेना चाहूंगा तो वो है शुलेंद्र नायक, कल्पेश मफाजी ठाकुर, एस वी सोलंकी, महेश सापरा। इन सभी दोस्तों का आंसर बिल्कुल सही और महेश जी आपका भी हमारी चैनल में स्वागत है। निकुल रबारी, एफ ए कुरैशी, पटेल उर्वशी और आसदुल्ला मुल्तानी, आपका भी हमारे चैनल में स्वागत और आपका आंसर बिल्कुल सही। हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है वो है रिंकू मकवाना, परेश वाढेल, पूर्वी जगदीश भाई और दक्षा बेल, अंकिता ये चौधरी, देवांगी चौधरी, काजू भाई राठवा और विष्णु खाट। आप सभी दोस्तों का आंसर बिल्कुल सही, आर्टिकल 161। तो वेचत राठवा, वाघेला वीरेंद्र सिंह, धर्मेंद्र मेवाड़ा, छगन चौधरी, जीवंतिका मकवाना, पहाड़ सिंह उमट, डिम्पल पटेल और काजी यूनुस हमारे सबसे पुराने सब्सक्राइबर फ्रेंड, आपका भी हमारे चैनल में स्वागत और कॉन्ग्रेचुलेशन सही आंसर देने के लिए सभी दोस्तों को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर, ओलंपिक में फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय पहलवान कौन बने? सही ऑप्शन चुनिए कि ओलंपिक में फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय पहलवान कौन बने, जिन्होंने कौन सा मेडल जीता है वो भी आपको पता होगा। और वीडियो वाकई में आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो दोस्तों आपके फ्रेंड्स को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। और साथ-साथ एक बार आंसर लिख देंगे, फिर आप उसे कभी नहीं भूलेंगे। वीडियो वाकई में अच्छा लगा, okay, thank you so much. और कल मिलेंगे एक नए करंट अफेयर वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।